हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जगविंदर है। चलिए इस वीडियो में हम जानते हैं कि हम सिस्को Packet Tracer में बीजीपी या Border Gateway Protocol को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। Packet Tracer में बीजीपी को कॉन्फ़िगर करने से पहले मैं आपको वो लैब दिखा दूं जिसे हमने लास्ट वीडियो में क्रिएट किया था। इस सिनेरियो के अकॉर्डिंग हम bgp configuration करेंगे, यानी कि जैसा आपको सामने पिक्चर पर दिख रहा है इस तरह की इनिशियल कॉन्फ़िगरेशन आपने सिस्को राउटर्स के ऊपर परफॉर्म कर रखी हो। अगर आपको ये कॉन्फ़िगरेशन करने में कुछ दिक्कत आ रही हो तो आप स्क्रीन पर दिए हुए लिंक को क्लिक करके ये लैब कॉन्फ़िगरेशन को देख सकते हैं, क्योंकि BGP routing का प्रैक्टिकल आप तभी कर पाएंगे अगर आपके पास ये लैब Packet Tracer में पहले से होगी। एक बार ये लैब क्रिएट होने के बाद हमें बीजीपी में कुछ कॉन्फ़िगरेशन कमांड्स को रन करना होगा। इस वीडियो में हम दो कमांड्स को यूज करेंगे, एक network कमांड जिसको यूज करके हम नेटवर्क्स को एडवर्टाइज करेंगे, उन नेटवर्क्स को जिनको हम चाहते हैं कि उन तक बीजीपी को यूज करके पहुंचा जा सके, और नेबर कमांड जिसकी हेल्प से हम नेबर रिलेशनशिप एस्टेब्लिश करेंगे। तो हम पहले भी अपने कॉन्सेप्ट वीडियोस में जान चुके हैं कि बीजीपी अपनी इंफॉर्मेशन अपने नेबर्स को ट्रांसफर करता है और अगर वो नेक्स्ट हॉप तक नहीं पहुंच पाता तो वो BGP routing परफॉर्म ही नहीं करता है। तो चलिए अपने सिस्को Packet Tracer के ऊपर जाकर बीजीपी को कॉन्फ़िगर करें। तो देखिए मैं अपने Packet Tracer के ऊपर आ गया और इसके ऊपर हमने लैब पहले से क्रिएट कर रखी है। अब इसमें हम राउटर वन के ऊपर जाते हैं और इसके ऊपर हम इसके एनेबल मोड में, फिर कॉन्फ़िगरेशन मोड में और उसके बाद राउटर बीजीपी और इसका ऑटोनॉमियस सिस्टम नंबर जो कि हमने 100 कॉन्फ़िगर किया था जब इसकी राउटर आईडी को हमने एंटर किया था लास्ट वीडियो में, तो इसके राउटर मोड में हम चले गए हैं। यहाँ पे हम नेबर कमांड को यूज करेंगे। तो राउटर वन का सिर्फ एक ही नेबर है, राउटर टू जो कि ऑटोनॉमियस सिस्टम नंबर 200 में है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे नेबर, इसके बाद मैं क्वेश्चन मार्क लगा के आपको हेल्प दिखाता हूँ। तो देखिए लिखा आ रहा है कि नेबर एड्रेस आप एंटर कीजिए। तो नेबर का एड्रेस है 10.10.10.2 और उसके बाद अगेन क्वेश्चन मार्क मैं लगाता हूं तो आपके सामने देखिए दो ऑप्शंस हैं, एक है रिमोट ऑटोनॉमियस सिस्टम और एक है नेक्स्ट हॉप सेल्फ। तो हम यहाँ पे रिमोट हाइफन एएस वैल्यू को यूज करेंगे क्योंकि हमारा जो नेबर है वो AS 200 में है। तो मैं रिमोट एएस कमांड देता हूं और उसके बाद उस रिमोट एएस का नंबर दे देता हूं जो कि है 200। तो कंप्लीट कमांड हमारी बन गई नेबर स्पेस 10.10.10.2, क्योंकि राउटर वन का नेबर इस सिनेरियो में यही है और रिमोट ऑटोनॉमियस सिस्टम नंबर उसका है 200। मैं एंटर की को प्रेस करता हूं तो इस राउटर के ऊपर हमने नेबर इंफॉर्मेशन को कॉन्फ़िगर कर दिया है। अब जरा हम राउटर टू के ऊपर चलते हैं और यहाँ पे एनेबल मोड में जाके, कॉन्फ़िगरेशन मोड में जाके राउटर मोड में जाते हैं तो राउटर बीजीपी और उसका ऑटोनॉमियस सिस्टम नंबर जो कि 200 है, एंटर की को प्रेस करते हैं। यहाँ पे भी नेबर कमांड को यूज करके नेबर्स को डिफाइन करते हैं। तो राउटर 2 के दो नेबर्स हैं, एक ऑटोनॉमियस सिस्टम 100 में जिसका आईपी एड्रेस 10.10.10.1 है और एक है ऑटोनॉमियस सिस्टम 300 में जिसका आईपी एड्रेस 20.20.20.2 है। क्योंकि इसकी कनेक्टिविटी इसी तरीके से बनी हुई है तो पहले नेबर 10.10.10.1 और रिमोट एएस जो कि 10 वाले के केस में है 100, तो देखिए यहाँ पे इसका लिंक एस्टेब्लिश हो गया है और नेबर अप की स्टेट में आ गया है। एक और कमांड यहाँ पे हम एंटर करते हैं नेबर कमांड के साथ नेबर 20.20.20.2 और रिमोट एएस है 300। लेकिन ये नेबर रिलेशनशिप अभी नहीं बनेगा क्योंकि अभी हमने बीजीपी को राउटर 3 के ऊपर कॉन्फ़िगर नहीं किया है। अब जरा राउटर 3 के ऊपर चलते हैं, इसके भी एनेबल मोड में, कॉन्फ़िगरेशन मोड में और बीजीपी राउटर मोड में जाते हैं तो राउटर बीजीपी और autonomous system number 300 neighbour command use करते हैं और इसका एक ही नेबर है राउटर 3 का जो कि है राउटर 2 और उसका जो आईपी एड्रेस है वो है 20.20.20.1। तो यहाँ पे मैं एंटर करता हूँ 20.20.20.1 और इसका ऑटोनॉमियस सिस्टम नंबर जो कि है 200 और एंटर की को प्रेस करते ही देखिए इसका नेबर रिलेशनशिप भी एस्टेब्लिश हो गया है, यानी कि राउटर 2, राउटर 3 और राउटर 1 का नेबर बन गया है। अब इसके बाद जरा हम राउटर 1 के ऊपर जाकर network कमांड को यूज करते हुए इन दो नेटवर्क्स को एडवर्टाइज करते हैं ताकि हमारी कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो जाए और उसके बाद हम बीजीपी टेबल में ये देखेंगे कि क्या ये इंफॉर्मेशन दूसरे ऑटोनॉमियस सिस्टम में रखे हुए राउटर्स तक पहुंच रही है या नहीं। तो उसके लिए मैं इस राउटर 1 को क्लिक करता हूं और network कमांड को यूज करता हूं। तो पहले 100.100.100.0, उसके बाद मैं आपको क्वेश्चन मार्क लगा के दिखाता हूं। तो मास्क आप लोग को लिखना पड़ेगा। तो मास्क जो भी इसका मास्क है, इसका मास्क है 255.255.255.0। इसके बाद एक और कमांड को हम एंटर करते हैं 101 वाले network के लिए 101.101.101.0 स्पेस मास्क, और इसका मास्क भी है सी क्लास वाला, यानी कि 24 बिट्स इसकी मास्क हैं और एंटर की को प्रेस करते हैं। कंट्रोल जेड, यहाँ पे कमांड रन करते हैं शो आईपी राउट। तो आपके सामने देखिए यहाँ पे कनेक्टेड राउट्स दिखा रहा है। एक और कमांड रन करते हैं शो आईपी बीजीपी और एंटर की को प्रेस करते हैं। तो देखिए बीजीपी टेबल में कुछ इंफॉर्मेशन आपको दिखाई दे रही है। नेक्स्ट हॉप 0 है। इसके अलावा metric, local preference, weight value जो कि डिफॉल्ट वैल्यू होती है, ये इंफॉर्मेशन आपके सामने दिखाई दे रही है।
अब हम जरा राउटर टू के ऊपर जाते हैं, कंट्रोल जेड प्रेस करके प्रिविलेज मोड में चले जाते हैं। यहाँ पे शो आईपी राउट कमांड को एंटर करते हैं तो देखिए यहाँ पे आपके सामने राउटिंग टेबल में बी दिख रहा है और दो नेटवर्क्स इसमें एस्टेब्लिश हो गए हैं, दो नेटवर्क्स तक पहुंचने के बेस्ट पाथ। अब यहाँ पे दूसरी कमांड देते हैं शो आईपी बीजीपी, तो देखिए यहाँ पे भी आपको नेटवर्क्स दोनों के दोनों जो अभी अभी हमने network कमांड से एडवर्टाइज किए हैं दिखाई दे रहे हैं। और यहाँ पे नेक्स्ट हॉप है, यानी कि ये वाला आईपी एड्रेस जो कि है 10.10.10.1 आपको दिखाई दे रहा है, क्योंकि दोनों नेटवर्क्स तक पहुंचने के लिए यही नेक्स्ट हॉप है, तो इसकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ दिखाई दे रही है। इसी तरीके से एक बार राउटर थ्री के ऊपर चलते हैं जो कि ऑटोनॉमियस सिस्टम नंबर 300 में है। इसमें भी हम शो आईपी बीजीपी कमांड को यूज करते हैं तो देखिए यहाँ पे भी इंफॉर्मेशन आपको दिखाई दे रही है नेटवर्क्स की, लेकिन यहाँ पे नेक्स्ट हॉप इंफॉर्मेशन चेंज्ड है क्योंकि राउटर थ्री से इस network तक पहुंचने के लिए अगला हॉप या नेक्स्ट हॉप है 20.0.0.1 वाला इंटरफेस। तो एक बेसिक लेवल की कॉन्फ़िगरेशन हमने बीजीपी में कर दी है। सिस्को Packet Tracer में बीजीपी कॉन्फ़िगर करने का पर्पस यही है कि हर लर्नर जो फिजिकल राउटर्स को एक्सेस नहीं कर पाता या यूज नहीं कर पाता किसी भी कारण से, चाहे वो फाइनेंशियल है या कोई भी, वो इस कॉन्फ़िगरेशन को देख सके। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो आप वीडियो को लाइक करें और नए वीडियोस की इंफॉर्मेशन अपने मेल बॉक्स में लेने के लिए सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें। क्वेश्चन टाइम, चलिए अब आप मुझे एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप मुझे बताइए कि इस वीडियो में हमने नेबर रिलेशनशिप को एस्टेब्लिश करने के लिए किस कमांड को यूज किया था। आपकी ऑप्शंस हैं A network command, B router BGP command या फिर सी नेबर कमांड। आप इस क्वेश्चन का आंसर नेक्स्ट 20 सेकंड्स में नीचे कमेंट्स में जरूर टाइप करें। तो इस वीडियो में हमने सीखा कि हम Packet Tracer में बीजीपी को कैसे कॉन्फ़िगर करते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.